So hello teachers welcome back again in EduGrown Tech for Teachers YouTube channel पे आप सभी लोगों का स्वागत है यार। और आज अपन इस वीडियो में बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज सीखने जा रहे हैं। काफी डिमांडेबल था, काफी मैंने कमेंट्स पढ़ा और आ रहा था, दैट इज सर PPT की हेल्प से हम किस तरीके से पढ़ाएं। आपने बहुत सारे बड़े बड़े यूट्यूबर्स को देखा होगा, अन अकेडमी ले लीजिए, वेदांतु हो गया, ठीक है, उसके बाद आ, फिर और भी बहुत सारे यूट्यूब चैनल्स हो गए, वाईफाई स्टडी हो गया। इनमें PPT की हेल्प से बड़े अच्छे तरीके से अभी टीचर्स पढ़ा रहे हैं। लॉकडाउन में ऑफिसेस बंद हैं, स्टूडियो क्लोज्ड हुआ है, है ना, तो टीचर्स घर से ही पढ़ा रहे हैं, बट फिर भी वीडियो की क्वालिटी में कोई भी कमी नहीं आ रही है। मस्त पूरी PPT चलती रहती है, बगल में टीचर कोने में दिखता रहता है और वो मस्त पढ़ाता रहता है, आपसे कॉन्टेक्ट भी रखता है और साथ में PPT भी पीछे चलती रहती है, ठीक है। तो यार आज मैं आपको इस तरीके का वीडियो कैसे बनाया with the help of OBS Studio ये सिखाने जा रहा हूं। बहुत ही सिंपल स्टेप है यार। अभी आने वाली कुछ वीडियोस में और भी मैं नई नई चीजें आपको OBS Studio से रिलेटेड सिखाने सिखाऊंगा। उसके बाद यार मेरा प्लानिंग है कि एक ही वीडियो में एक ही वीडियो में किस तरीके से विदाउट एडिटिंग, देखो यार क्या प्रॉब्लम क्या आती है कि अगर आप OBS Studio से डायरेक्ट वीडियो रिकॉर्ड करोगे ना, एक घंटे की वीडियो बनाओगे ना, 200-250 एमबी बनती है, जो कि YouTube में अपलोड करने के लिए ठीक है। बट वही अगर आप एडिट करके फिल्मोरा या किसी और एडिटिंग ऐप से आप एडिटिंग जहां किए अपने वीडियो में, तो फिर ये 200-300 की वीडियो जो एमबी की वीडियो है वो दो जीबी तीन जीबी की हो जाएगी, फिर आपको अपलोड करने में काफी डाटा वेस्ट जाता है। तो यार कोशिश करना है कि अगर आप एज ए टीचर आप हो, मैं शुरू से बोल रहा हूं, अगर आप टीचर हो, आप ऑनलाइन पढ़ाते हो, तो यार आपके पास लैपटॉप में, कंप्यूटर में OBS Studio तो होना ही होना चाहिए। इससे बेस्ट ऐप कुछ भी नहीं है। अब इसमें कुछ चीजें हैं, अगर आपको पता है तो इसमें बहुत कुछ चीज किया जा सकता है, नहीं पता है तो आप एडिटिंग में जाओगे। बट ट्रस्ट मी गाइज, मैं ऐसा ऐसे चीज इसमें सीखा हूं ना जो आपको भी सिखाऊंगा कि आपको वीडियो को एडिट करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। हॉट कीज करना, हर एक चीज अपन आने वाले वीडियोस में बताने वाले हैं, ठीक है। तो चलते हैं आज कंप्यूटर Screen पे, और आज का जो हमारा टॉपिक है दैट इज PPT की हेल्प से किस तरीके से हम अपने वीडियोस को एक अच्छी तरीके से रिकॉर्ड कर सके, बना सके और शेयर कर सकें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, बट एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना। अगर वीडियो पसंद आया तो जिन्हें जरूरत हो उन्हीं की शेयर करना, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। यार इसके लिए तो सबसे पहले आप अपना OBS Studio ऑन कर लीजिए। OBS Studio ऑन करने के बाद सबसे पहला काम क्या करना है, आपको एक सीन ऐड करना है। ये जो सीन का कॉलम दिख रहा है ना, यहाँ पे एक सीन ऐड करना है। तो मैं यहाँ पे एक सीन ऐड करता हूँ और इसका नाम दे देता हूँ। यार इस सीन को नाम क्या दे दें?
लाइक वीडियो प्लस वीडियो रहेगा, मेरा वीडियो रहेगा और साथ में PPT रहेगा, है ना। इस सीन का नाम दिया हूं, वीडियो रहेगा और PPT दोनों साथ में रहेंगे और आपको ओके कर देना है। तो ये सीन क्रिएट हो गया, है ना। अब मैं इस सीन में मैं चाहता हूं कि यार मेरा PPT चले, है ना, और साइड में आप भी दिखते रहो। क्लियर है? तो मैं क्या करूंगा इसके लिए, अब देखो आप दो तरीके से ये चीज किया जा सकता है। कौन सा दो तरीका हो सकता है, या तो आप क्या करो डिस्प्ले कैप्चर लगाओ अपना, है ना, जो जिससे आप स्क्रीन रिकॉर्ड करते हो, डिस्प्ले कैप्चर लगाओ और अपना वीडियो यहां पे लगा दो और चलता रहेगा। दूसरा क्या कर सकते हो आप यहाँ पे कि आप यहाँ पे, आ, यहाँ पे क्या बोलते हैं, विंडो कैप्चर लगाओ, है ना, और इसमें अपना PPT को डालो, PPT की जो स्लाइड है उनको डालो और फिर करो। मेरे हिसाब से सबसे बेस्ट जो तरीका रहेगा, जो मैं एक्चुअली यूज करता हूं, वो रहता है यार डिस्प्ले कैप्चर करके, वही बताने में। तो यहाँ पे आपको डिस्प्ले कैप्चर लगा लेना है। तो मैंने सबसे पहले जो सीन आपने क्रिएट किया है वीडियो प्लस PPT, सीन पे क्लिक करना है। देन सोर्स में प्लस पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे कर लेना है डिस्प्ले कैप्चर और इसको कर देना है ओके। तो ये आ गया डिस्प्ले कैप्चर, ओके, ठीक है। और राइट क्लिक करके इसको ट्रांसफॉर्म करके, क्योंकि देखोगे साइड से ये भाग रहा है तो मैं इसको स्ट्रेच टू Screen कर दे रहा हूं। अब ये मेरे पूरी ब्लैक पार्ट में आ गया, ठीक है, ये पूरा आ गया। यार OBS Studio की क्लासेस अगर आपने पहले नहीं देखा है तो मैंने काफी सारे वीडियोस स्टेप बाय स्टेप बनाया है, वो जरूर चेक चेकआउट करना, ठीक है। आफ्टर that नहीं तो बहुत चीजें आपकी नहीं समझ में आएगी। एक पर्टिकुलर वीडियो में बनाऊंगा जिसमें हर एक चीज एक ही वीडियो में सिखाऊंगा, बट वो आने वाले वीडियोस में आएंगे। तो चलो यार ये डिस्प्ले कैप्चर हमने लगा लिया। अब मैं क्या करूंगा, अब मैं यहां पे एक और सोर्स क्रिएट करूंगा, यहां पे वीडियो कैप्चर डिवाइस लगाऊंगा, है ना। तो आप नया चाहो तो नया कर लो, मेरे पास ऑलरेडी लगा हुआ है तो मैं उसी को ले लेता हूं और ये मैंने कर दिया क्लिक, ये हमारा आ गया वीडियो कैप्चर डिवाइस। अब मैं क्या करूंगा यार, इसको थोड़ा सा मैं राइट क्लिक करके ट्रांसफॉर्म पे करके स्ट्रेच टू Screen कर देता हूं ताकि मैं इसको अच्छी तरीके से हैंडल कर सकता हूं। और ये रहा, है ना, और इस तरीके से साइड में मैं अपने आप को सेट कर लेता हूं, ठीक है। नाउ अब मैं क्या करूंगा, अब यहां पे मेरी PPT चलती रहेगी और यहां पे साइड में मैं मस्त पढ़ाता रहूंगा। इसी तरीके से अपन PPT पढ़ाते हैं। मैं एग्जांपल करके आपको दिखाने वाला हूं, डोंट वरी। अब देखो यार ये मेरे पीछे यार सर मेरे पीछे दीवार वगैरह नहीं दिख रहा है, ऐसा क्यों? तो यार मैं ग्रीनिंग इफेक्ट ग्रीन इफेक्ट लगाया हूं। तो मैं आपको अगर फिल्टर हटा के दिखा रहा हूं, जब आप फर्स्ट टाइम कनेक्ट करोगे तब कैसा दिखेगा वो भी बता बता दे रहा हूं मैं आपको, है ना। तो इस चीज को देख लो, आपके साथ होगा क्या, फिल्टर पे मैं क्लिक करता हूँ, फिल्टर को यहाँ से कर देता हूँ रिमूव। जब आप फर्स्ट टाइम वीडियो कैप्चर जब लगाओगे तो कुछ इस तरीके का दिखेगा, है ना। ये मेरे पीछे ग्रीन कलर का एक पर्दा लगा हुआ है। अब देखो अगर मैं अब यहाँ पे PPT पढ़ाऊंगा तो ये PPT का काफी सारा पोर्शन ही जो मेरा आसपास का एरिया नहीं, काफी सारा पोर्शन क्या करेगा, PPT का ढक लेगा और मेरा मेरा जो वीडियो है उतना अच्छा लगेगा नहीं। इसलिए मैं क्या किया हूं, अगर आपको कोई दिक्कत नहीं है तो आप ऐसे पढ़ा सकते हो। और भी एक दो तरीका बताऊंगा PPT में, PPT की हेल्प से और कैसे पढ़ाते हैं। अगर आपके पास ग्रीन पर्दा नहीं है तो कैसे PPT की सेटिंग किया जाए वो भी बताऊंगा। पहले ग्रीन पर्दे का देख लेते हैं।
तो ये पीछे ग्रीन पर्दा लगा हुआ है, मैंने अपना वीडियो यहाँ पे सेलेक्ट लगा लिया। अब मैं क्या करूंगा, वीडियो कैप्चर डिवाइस में जाता हूँ, क्योंकि अब मैं क्रोमा की यूज करूंगा तो मेरा ग्रीन कलर की पीछे पर्दा होने की वजह से ये इफेक्ट हट जाएगा, है ना। तो इस पर मैं डबल राइट क्लिक करूंगा, ठीक है, जस्ट क्लिक ऑन इधर फिल्टर पे मैं जाता हूँ, यहाँ से फिल्टर को थोड़ा सा छोटा किया जाए और यहाँ पे प्लस पे क्लिक करूंगा और उसके बाद इसके बाद मुझे करना है दैट इज जस्ट वेट, कहाँ गया भाई, क्रोमा की कहाँ है, ये रहा, क्रोमा की किया, ओके, ये देखो आ गया। अब मैं कर देता हूँ क्लोज, ठीक है, पीछे का बैकग्राउंड हट गया। अपन ने किस तरीके से बैकग्राउंड रिमूव करते हैं ये ये चीजें एक वीडियो मैंने बना के बताया। तो ये हो गया। अब मैं कुछ ज्यादा ही कंटेंट को तो मैं अपने आप को कोने में कर लेता हूँ इस तरीके से, और है ना, और कुछ ज़्यादा चौड़ा, अरे भैया इसको स्लाइड को लॉक कर दिया जाए ताकि ये हिल, जैसे अभी हिल गया ऐसे हिले ना, तो मैं कर दिया इसको। अब इमेज को आप जब चाहे इतना बड़ा आप रह के पढ़ाना चाहते हो तो आप अपने आप को इधर रख लो, आपके इधर PPT चलती रहेगी इस तरफ और इधर आप पढ़ाते रहोगे, बट PPT तो पूरी Screen में आती है तो प्रॉब्लम आ जाएगी, तो अपन को छोटा कर लेते हैं, इतना छोटा ठीक है, है ना। अब मैं मस्त उधर PPT चलती रहेगी इस तरफ और यहाँ पे मैं कोने में बैठ के आपको पढ़ाता रहूंगा। अब इस क्या करना है आपको, अपना OBS Studio को मिनिमाइज करना है। तो मैं OBS Studio को मिनिमाइज करता हूं और कोई PPT को ऑन करता हूं, ठीक है। तो मेरे पास कुछ PPTs पड़े हैं, उन PPT को ऑन कर ले रहा हूं मैं, है ना। जस्ट वेट, कोई PPT मैं ऑन कर लेता हूं, लाइक लाइक कोई है भाई मेरे पास, ओके, ये एक PPT है, इसको ऑन कर लेते हैं। तो यार PPT ऑन हो रहा है, बस थोड़ा सा और वेट कर लो। सो फाइनली मेरा PPT ओपन हो चुका है, है ना। अब मैं चाहूं तो इस PPT जो स्लाइड है, इस स्लाइड की हेल्प से पढ़ा सकता हूं। कोने में मैं दिख रहा हूं, कोने में मैं दिख रहा हूं और इधर पीछे में आपको PPT दिख रहा होगा। क्लियर है? अब अभी भी लेकिन PPT की पूरी Screen आ रही है, मैं चाहता हूं सिर्फ मेरा PPT दिखे, आसपास का ये सब चीजें, तो कुछ नहीं यार, Slide show यहाँ पे क्लिक करो और ये फ्रॉम करंट स्लाइड चालू कर दो, है ना। ओके, ये फुल Screen में आ गया। जस्ट वेट, ये लोड हो रहा है। ओके, अब ठीक है, अब पूरे Screen पे PPT चल रही है और कोने में मैं दिख रहा हूं। अब मस्त अपना पेन टैब कनेक्ट करो और पेन टैब की हेल्प से लिख लिख के पढ़ाते जाओ, है ना, आसान था। ओके, दूसरा क्या तरीका है सर, मान लीजिए आपके पास ग्रीन Screen नहीं है तो कैसे किया जाए। तो ग्रीन Screen नहीं है तो आपको क्या करना है, आपने ये जो वीडियो कैप्चर, ये डिस्प्ले कैप्चर लगाया है ना, इसको अनलॉक कर देते हैं पहले। अब ये इसको तो मैं क्या करता हूं, इस डिस्प्ले कैप्चर को ना थोड़ा सा इस तरीके से इधर वो कर लेता हूं, है ना, इस तरीके से मैं डिस्प्ले कैप्चर को कर लेता हूं थोड़ा सा। आ, ओके, ये ठीक है, ये हमारा डिस्प्ले कैप्चर आ गया और इधर मेरा। ओके, तो अब क्या होगा कि इतने में हमारा PPT चलेगा और मैं अपना ग्रीन इफेक्ट भी हटा देता हूं। ओके, तो इसको थोड़ा सा इस तरीके से कर लिया जाए और इसको थोड़ा सा ऐसे और लाइक this.
है ना। तो आप इस तरीके से अपना कनेक्टिविटी कर सकते हो। तो आपको PPT में आप आओगे नहीं, PPT जितना PPT में जो भी चीजें लिखी है ना वो कुछ भी नहीं ढकेगी, साइड में आप रहोगे और इधर PPT चलता रहेगा और यही चीजें रिकॉर्ड होती रहेंगी, ठीक है। बाकी यहाँ पे अपना लोगो वगैरह लगा लो, तो यहाँ पे ताकि डिजाइन बन जाए, तो ये इमेज यहाँ पे क्लिक किया, मैं एक इमेज ले लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ से कुछ इमेज वगैरह ले लिया जाए, ये मैंने ले लिया और ये लो भाई मैंने इस तरीके से लगा दिया लोगो ताकि ये मेरा थोड़ा सा अच्छा दिखे, है ना। ओके, तो ग्रीन पर्दा नहीं है तो आपके लिए ये ऐसा बेस्ट रहेगा। अब यहाँ साइड में PPT आपका चलता रहेगा, तो मैं PPT ऑन करता हूँ ताकि आपको दिखेगा कि इस तरफ PPT चलता रहेगा और साइड में मैं दिखता रहूंगा। क्लियर है? ये PPT मैंने ओपन कर लिया, करंट Slide show पे चलता हूँ तो ये Slide show सो स्टार्ट हो गया। तो देख सकते हो आप इस तरफ पूरा का पूरा PPT का पूरा पार्ट दिख रहा है, सारा का सारा PPT का पार्ट दिख रहा है। और ये मैंने अपना पेन टैब कनेक्ट किया है ना, मैं पेन टैब कनेक्ट किया और इस पे लिख सकता हूँ, पूरी PPT पे जो चाहे वो लिख सकता हूँ। यहाँ पे नीचे में ऑप्शन है यहाँ पे पेन चूज करने का, तो मैं पेन का कलर चूज कर लेता हूँ और जो चाहूँ PPT में मस्त मैं जैसे चाहूँ, और स्लाइड भी चेंज कर सकता हूँ इस तरीके से। ये लो भाई मैं PPT बनाया हूँ मस्त डिजाइन से, तो ये PPT चल रही है और यहाँ पे मैं इस तरीके से पढ़ा रहा हूँ। तो अब मेरा PPT का कोई भी पार्ट ढक नहीं रहा है, मैं साइड में दिख रहा हूँ और इधर मस्त PPT चल रहा है। अगर आपके पास ग्रीन पर्दा नहीं है, पीछे आपका दीवार है, आपका घर है, तो आप इस तरीके से वीडियो बनाओ। अगर ग्रीन पर्दा वगैरह है तो जिस तरीके से पहले था मैंने साइड में अपने आप को किया है ना, इस तरीके से आप वीडियो बना सकते हो। क्लियर? I hope यार ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, कुछ ना कुछ आपको जरूर इस वीडियो से सीखने को मिला होगा। क्लियर है? अब मैं क्या करूंगा, आने वाले कुछ वीडियोस में मैं पूरी सेटिंग, अब एज ए एजुकेटर जिस तरीके से मैं पढ़ाता हूं अपना दूसरा जो EduGrown चैनल है उस पर पूरी सेटिंग चलती है, मैं कोई भी वीडियो एडिट नहीं करता, ठीक है। वीडियो चलता रहेगा, मैं पढ़ा रहा हूं, स्टार्टिंग में मैं पूरी Screen में मैं दिखता हूं, है ना। उसके बाद फिर कर, बोलता हूं जो बोलना रहता है बोलता हूं, फिर बोलते हैं चलिए कंप्यूटर Screen पे चलते हैं, वीडियो को शुरू करते हैं। उसके बाद एक ऐड आता है, तो अगर आप नॉर्मल किसी से बनाओगे तो फिर अपना वीडियो उतना बनाओ, फ्रंटल बनाओ, फिर जो अपने चैनल का वो बनाते हो इंट्रो वो लगाओ, फिर बाकी का बचा हुआ वीडियो लगाओ, एडिट करो, तो वीडियो काफी लेंथी हो जाती है। इसमें ऐसा कुछ करना नहीं रहता है। पूरा प्रोफेशनल एजुकेशन, ऑनलाइन एजुकेशन कैसे करें, उसकी पूरी सेटिंग OBS Studio में एक ही वीडियो में मैं आपको पूरा बताऊंगा। बट आने वाले वीडियोस में हॉट कीज वगैरह अभी देखने बाकी है, वो सब देख लेते हैं। Then after ये सब सीखने के बाद एक ही शॉट में पूरी वीडियो को कंप्लीट करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.